बिना केमिकल के, बिना प्रिजर्वेटिव के बहुत ही टेस्टी, बहुत ही orangey homemade orange squash. अस्सलामुअलैकुम, welcome to ZaykawithRuby. आज मैं आपके साथ घर पर ही ताज़े ऑरेंज के जूस से ऑरेंज स्क्वैश बनाने की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। आप इसे अपने घर पर ज़रूर बनाइए क्योंकि ये आने वाले रमज़ानों में आपकी बहुत काम आने वाला है और इसकी रेसिपी जानने के लिए आप इस video को पूरा एंड तक ज़रूर देखिएगा। हर बार की तरह इस बार भी video शुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से एक हम्बल रिक्वेस्ट है, अगर आप फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को Subscribe ज़रूर कीजिएगा। video अगर पसंद आए तो इसे लाइक कीजिएगा और अपने प्यारों के साथ शेयर भी कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं ऑरेंज स्क्वैश बनाना। ये मैंने बड़े साइज़ के छः ऑरेंज लिए हैं। ये काफ़ी रसीले होते हैं, इनसे बहुत ही अच्छी क्वांटिटी में ऑरेंज जूस निकल जाता है। इनका कलर और टेस्ट दोनों ही बहुत अच्छे होते हैं। मैंने इन्हें काफ़ी अच्छे से वॉश कर लिया है। अब हम इन्हें सबसे पहले कट कर लेंगे। आप इनकी जगह छोटे वाले देसी संतरे भी ले सकते हैं। इन्हें हम पहले इस तरह से बीच से हाफ हाफ कट करेंगे, जैसा आप देख रहे हैं। फिर इसके बाद इनके भी चार चार टुकड़े कट कर लेंगे। इस तरह से कट करने से ये अपने छिलकों से बहुत ही ईजिली अलग हो जाते हैं। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, मैंने इन्हें इस तरह से छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। अब इन्हें एक बाउल में रख देंगे और सारे ही ऑरेंजेस को इसी तरह से कट कर लेंगे। इस तरह से इन्हें कट करने में ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है, ये बहुत ही ईजी सी प्रोसेस है। तो ये देखिए, मैंने सबको ही इस तरह से छोटे पीसेस में कट कर लिया है और एक ऑरेंज को इस तरह से मैंने हाफ हाफ कट कर लिया है। आप देख सकते हैं, क्योंकि इसकी जो स्किन है ना, इसे भी हम यूज़ में लेंगे। इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है, ये बहुत ही फ्लेवरफुल होती है। इसका जूस तैयार करने के लिए मैंने एक ब्लेंडिंग जार लिया है, उसमें इस तरह से एक स्पून की मदद से इसे छिलकों से अलग कर लेंगे। आप देख सकते हैं ये कितने ईजिली रिमूव हो रहे हैं। सबको ही इसी तरह से अलग कर लेंगे और इसके छिलकों को फेंक देंगे। सारे ही पीसेस को मैंने इस तरह से रिमूव कर लिया है। अब इसका जो मैंने हाफ वाला लिया था, जिसकी स्किन हमें यूज़ करनी थी, उसको भी इस तरह से निकाल लेंगे। ऑरेंज के छिलके में ये जो वाइट वाइट होता है, इसे इस तरह से एक स्पून की मदद से खुरच कर अलग कर देंगे, क्योंकि इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा कड़वा होता है। ये काफ़ी सॉफ्ट है, बहुत ही आसानी से अलग हो जाएगा। बस इसे हमें इस तरह से हल्के हाथों से निकाल लेना है, जिससे कि इसका छिलका भी ख़राब नहीं हो। तो आप देख सकते हैं मैंने इसे बहुत ही अच्छे से निकाल लिया है। अब इसे भी हम फटाफट से कट करके उसी ब्लेंडिंग जार में ऐड कर देंगे, क्योंकि इसकी खुशबू बहुत ही ज़्यादा तेज़ होती है। हमें अलग से किसी भी एसेंस को यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। अब इसकी लिड लगा देंगे और इसे ब्लेंड कर लेंगे। इसे हमें लगातार ब्लेंड नहीं करना है, हर पंद्रह पंद्रह सेकंड पे इसे रुक रुक के ब्लेंड करना है, नहीं तो इसके सीड्स भी पिस जाएंगे। मैंने इसे रुक रुक कर आराम से ब्लेंड कर लिया है। आप देख पा रहे हैं इसके बीज वैसे के वैसे हैं, इसका एक भी बीज पिसा नहीं है। आप चाहें तो जूसर में भी इसका जूस निकाल सकते हैं, उसमें भी इसके बीज इसी तरह से रहते हैं। तो अब हम इसे फटाफट से स्ट्रेन कर लेंगे।
इसके लिए मैंने एक बाउल और एक स्ट्रेनर लिया है, इसमें हम सारे पल्प को ऐड कर देंगे। मैंने इसमें जो संतरे का छिलका यूज़ किया था उससे इसमें बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। काफ़ी एरोमेटिक जूस बना है हमारा। तो आप देख सकते हैं इसे इस तरह से एक स्पून की मदद से छान लेंगे। इसके सारे बीज आराम से ऊपर दिख रहे हैं। ये भी बहुत ही इजी तरीका है इस तरह से ऑरेंज के जूस निकालने का और इसमें इसके बीज भी नहीं पिसते हैं। अब इसे इस तरह से प्रेस करते हुए इसका सारा ही जूस सेपरेट कर लेंगे और ये इसका वेस्ट पार्ट है, इसे फेंक देंगे। तो आप देख सकते हैं कितनी अच्छी क्वांटिटी में ऑरेंज जूस बना है हमारा और ये काफ़ी कलरफुल भी है, इसमें हमें अलग से कलर भी यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। इसे रख देते हैं एक तरफ और चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट पर। अब हम शुगर सिरप तैयार करेंगे। उसके लिए मैंने एक पतीला लिया है, इसमें हम सबसे पहले दो ग्लास पानी का ऐड करेंगे। आप इसकी जगह कोई भी मोटे तले का बर्तन ले सकते हैं। अब इसमें मैं पाव भर यानी 250 ग्राम चीनी ऐड करूंगी, क्योंकि मैंने kinnu वाले संतरे लिए थे, वो ऑलरेडी काफ़ी मीठे होते हैं। अगर आप देसी संतरे ले रहे हैं तो आप चीनी की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। इसे मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए चीनी के डिसॉल्व होने तक कुक कर लेंगे, नहीं तो चीनी बर्तन के बॉटम से लग जाएगी और इसका टेस्ट भी ख़राब हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं चीनी इसमें बहुत ही अच्छे से डिसॉल्व हो गई है और इसमें बॉयल भी आना शुरू हो गया है। अब हम इसे इसी तरह से पाँच से छः मिनट के लिए पकने देंगे, जिससे कि चाशनी शहद की तरह गाढ़ी हो जाए। तो अब देखिए पाँच से छः मिनट हो गए हैं, हम इसे चेक कर लेते हैं। आप देख सकते हैं इसमें कोई भी तार नहीं बन रहा है, इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल हनी यानी शहद की तरह हो गई है। और बस अब इसी स्टेज पर हम इसमें ऑरेंज का जूस ऐड करेंगे जो हमने सेपरेट कर लिया था, और गैस के फ्लेम को एकदम ही लो कर देंगे और इसे लो फ्लेम पर पाँच से छः मिनट के लिए लगातार स्टिर करते हुए कुक कर लेंगे, जिससे कि ये भी थोड़ा सा गाढ़ा हो जाए। आप इसे हल्का सा गाढ़ापन देने के लिए कॉर्नफ्लोर भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन इस तरह से इसे पका लेंगे तो हमें कॉर्नफ्लोर ऐड करने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये वैसे ही हल्का सा थिक हो जाएगा। इसे इस तरह से लो फ्लेम पर कुक होते हुए छः मिनट हो चुके हैं। तो अब हम गैस के फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसे ठंडा होने देंगे। आप देख सकते हैं मैंने इसे ठंडा करने के लिए प्लेटफॉर्म पे रख लिया है। ये जैसे जैसे ठंडा होता जाएगा ये थोड़ा सा थिक हो जाएगा। इस पॉइंट पर हम इसमें लेमन का जूस ऐड करेंगे। तो उसके लिए मैंने एक नींबू लिया है, इसे हम फटाफट से कट करके इसका जूस स्क्यूज़ कर देंगे। नींबू का जूस इसमें प्रिजर्वेटिव का काम करेगा, इससे हमारा ऑरेंज स्क्वैश जल्दी ख़राब नहीं होगा। आप इसकी जगह वाइट विनेगर भी यूज़ कर सकते हैं। इसके लिए हमें टू टेबल स्पून लेमन का जूस चाहिए है, तो मैं पूरे ही नींबू का रस यहाँ पर निकाल लूँगी। तो ये देखिए मैंने नींबू का जूस निकाल लिया है। तो अब हम इसे छान कर ऐड करेंगे क्योंकि इसमें बीज वगैरह है। इस तरह से छानने से इसके सीड्स अलग हो जाएंगे। इसके बीज को फेंक देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप देख सकते हैं ये कितना कलरफुल बना है और ये जैसे जैसे ठंडा होता जाएगा इसका कलर और भी अच्छा हो जाएगा। और इसके ठंडा हो जाने के बाद हम इसे कांच की बॉटल में भर के फ्रीज में रख देंगे। ये पूरे छः महीने तक ख़राब नहीं होगा और आपका इसे जब भी पीने का मन करे आप इसे फटाफट से बनाकर पी लें। तो ये देखिए मैंने इसे इस कांच की बॉटल में फिल कर लिया है और बाकी का बचा हुआ मैंने इस जग में भर लिया है। और अब मैं आपको इसे सर्व करके भी दिखाती हूँ। इसके लिए मैंने कांच का बड़ा ग्लास भी लिया है, आप छोटे ग्लासेस में भी इसे सर्व कर सकते हैं। इसमें हम सबसे पहले आइस क्यूब्स के ऐड करेंगे।
आइस क्यूब्स ऐड करने के बाद हम इसमें तैयार किए हुए ऑरेंज जूस के चार से पाँच टेबल स्पून ऐड करेंगे, क्योंकि मैंने यहाँ पर बड़ा गिलास लिया है। आप अगर इसे छोटे ग्लास में सर्व कर रहे हैं तो आप दो से तीन टेबल स्पून ऐड कर दीजिए। अब इसमें ठंडा ठंडा पानी ऐड करेंगे और इसे पूरा ऊपर तक पानी से भर देंगे। आप देख सकते हैं मैंने इसे बिना केमिकल के, बिना किसी प्रिजर्वेटिव के घर पर ही बहुत ही आसानी से बनाकर तैयार किया है। अब इसे एक स्पून से बहुत अच्छे से मिक्स कर देंगे, क्योंकि मैंने इसमें ठंडा पानी और बर्फ़ दोनों ही चीज़ें ऐड की हैं, इसलिए इसे इस तरह से मिक्स करना बहुत ज़रूरी है। अब इसे थोड़ा सा और प्रेजेंटेबल बनाने के लिए इसके ऊपर मैं एक ऑरेंज का स्लाइस लगा दूंगी। तो बस ये देखिए हमारा बढ़िया सा ऑरेंज स्क्वैश बनके एकदम रेडी है। तो देखा ना आपने, इसे इस तरह से घर पर बनाना कितना आसान है और इसका टेस्ट भी बहुत ही मज़ेदार होता है। आप मार्केट से ऑरेंज स्क्वैश पीना भूल जाएंगे। अगर आपको मेरा ये ऑरेंज स्क्वैश बनाने का तरीका ज़रा सा भी पसंद आया हो तो please like, comment, share and subscribe to my channel. तो मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट video में एक नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।